Hello dears, once again welcome back to MahatmaJi English Solution and इसी सीरीज में फिर से आगे बढ़ते हैं और fill in the blanks with the past continuous tense of verbs की कंप्लीट करते हैं। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे fill in the blanks with past continuous tense of the given verbs. ठीक है, पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस की जो फॉर्मूला होता है वो होता है सब्जेक्ट प्लस वॉज या वर, ठीक है, प्लस वर्ब की first form plus I N G plus object. This is the formula of past continuous tense. Subject हमारा क्या होता है? He, she, it, I, we, you, they, these all are subject. ठीक है, सिंगुलर और प्लूरल सब्जेक्ट इसी में आते हैं। वॉज और वर्ब जो है हमारी वो हेल्पिंग वर्ब है, I N G form लगाएंगे। ऑब्जेक्ट हमारा जो है वो कर्म हो जाता है। This is हमारा कर्म, ऑब्जेक्ट। ठीक है, so without wasting any time हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखो आई, ठीक है, I dot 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 learn दे रखा है ना, वर्ब है ये, वर्ब my lesson, तो पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस है, तो आई क्या है हमारा प्लूरल सिंगुलर सब्जेक्ट है, बट इस, इसके साथ जो वर्ब लगती है हेल्पिंग वर्ब वो प्लूरल होती है। तो यहाँ पर क्या लगेगा, I was. ठीक है, इसके साथ वर्ब प्लूरल जब ही लगेगी जब हम कोई इमेजिनेशन कर रहे होंगे। For example I were a king, काश मैं राजा होता। ठीक है, अब देखो I was learn, तो लर्न के साथ हम I N G लगाएंगे। This is the rule. ठीक है, I was learning my lesson, मैं अपना लेसन याद कर रहा था। सेकेंड नंबर देखो दे, दे क्या है हमारा प्लूरल सब्जेक्ट है, तो प्लूरल सब्जेक्ट में हमेशा प्लूरल हेल्पिंग वर्ब लगेगी। तो प्लूरल हेल्पिंग वर्ब क्या होती है, दे वर। ठीक है, were solving, S O L V I N G, solving the sums, way sums को सॉल्व कर रहे थे या सवाल हल कर रहे थे। थर्ड वन देखो ही, ही सिंगुलर सब्जेक्ट है, ठीक है, किसी का नेम भी सिंगुलर सब्जेक्ट होता है। He, she, it, name, these all are singular subject ना, these all are belongs to singular subject. So he tells, he, he के साथ क्या लगेगा, वॉज, he was, ठीक है, telling, he was telling a lie, वह झूठ बोल रहा था। ठीक है, फोर्थ वन देखो हमारा अब्दुल, ठीक है, अब्दुल क्या है, सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो इसके साथ क्या लगाएंगे हम, was, Abdul was helping his friends. Fifth one James, this is also singular subject, तो James was climbing Right. James was climbing the tree when he fell down. James जो है जब वह गिरा था तो वह पेड़ पे चढ़ चढ़ रहा था, ठीक है, या जेम्स पेड़ पर चढ़ रहा था व्हेन जब वह गिरा। सिक्स वन है हमारा, देखो who dot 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 call you yesterday, ठीक है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, हु के साथ वर लग जाएगा, हु हु वॉज लगेगा, सॉरी वर नहीं, हु वॉज कॉलिंग, मतलब हु कौन आपको कॉल कर रहा था कल को, मतलब बुला रहा था, कॉलिंग मीन्स होता है बुलाना। सेवन देखो द पीकॉक, ठीक है, द पीकॉक एक ही है ना, द पीकॉक वॉज, ठीक है, dancing, the peacock was dancing on the roof, छत पर पीकॉक डांस कर रहा था, मोर डांस कर रहा था। एट्थ वन है देखो हाउ मैनी बॉयज़, ठीक है, हाउ मैनी बॉयज़ के साथ लगेगा वर, क्योंकि बॉयज़ बहुत सारे हैं ना, तो सिंगुलर सब प्लूरल सब्जेक्ट हुआ ये बॉयज़, ठीक है, how many boys were playing hockey, right. So dears, आज की इस वीडियो में इतना ही, ये बस एक छोटी सी शॉर्ट वीडियो थी। बहुत ही जल्द मैं आप लोगों के लिए कुछ बहुत अच्छा प्लान करने जा रहा हूँ। सो हम लॉन्ग वीडियोस बनाए करेंगे, with the help of board बनाए करेंगे और एक एक चीज़ बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे। सो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।